हे फ्रेंड्स, देखिए आज हम बात करने वाले हैं जो हमारी नायका है इसके बारे में, और दूसरी कंपनी देखेंगे ईज माई ट्रिप। देखिए नायका जो है Share market में लिस्ट है F S N e commerce venture limited के नाम से। बहुत क्वेरी इसकी आ रही थी क्यों गिर रहा है और कितना गिर सकता है, या अगर एंट्री ली जाए तो किस लेवल पे ली जाए, आज देखने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। देखिए क्या है कि कोई भी शेयर है, कितनी भी अच्छी कंपनी है, अगर आपको उसमें एंट्री लेवल नहीं पता है, आपने हाई पे उसमें एंट्री ली है तो आपको नुकसान ही देगी। और लो पर आपने अगर कोई ऐसी कंपनी भी उठा ली ना जिसमें कुछ भी नहीं है, बिल्कुल बेकार कंपनी, तो भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत प्रॉफिट ज़रूर दे के जाएगी वो। तो देख लेंगे इसका एंट्री लेवल क्या होगा। नो डाउट देखिए कंपनी तो खैर ठीक ठाक है, बहुत अच्छी तो नहीं लेकिन ठीक ठाक है, क्योंकि अपने मार्केट में देखिए अकेली है। मार्केट कैप देखेंगे उनसठ हज़ार करोड़ का है, 208 करंट प्राइस, 429 हाई और लो गया एक सौ बासठ रुपये। और आर ओ सी है छः परसेंट का, आर ओ ई साढ़े चार परसेंट का, बुक वैल्यू मात्र चार रुपये अठहत्तर पैसे की। और देखिए स्टॉक का पी देखिए, जो सबसे इसमें गलत बात लगती है वो है पी तेरह सौ चालीस रुपये के पी पर ये मिल रहा है, बहुत ही हाई पर। जानेंगे अभी और भी इस कंपनी के बारे में, लेकिन देखिए उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। साथ ही साथ कोई स्टॉक आप हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो वो भी आप हमें बताएं कमेंट बॉक्स में, कोशिश करेंगे उन पे वीडियो बनाने की। देखिए हुआ क्या, कंपनी का आईपीओ आता है और कंपनी लिस्ट होती है लगभग 100% प्रॉफिट के साथ, और जो जिन्हें भी आईपीओ में इसका शेयर मिला बहुत शानदार उनको प्रॉफिट हुआ, लगभग 100% का आईपीओ का लॉन्च होते ही इसमें हो गया था पैसा रिटर्न मिला। और फिर यहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग आई, इसका हाई जाके जब चार सौ छब्बीस सत्ताईस रुपये जो भी है इसका हाई, वहाँ से ये पहुँचा। उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आई और उसके बाद देखिए शेयर नीचे ही चलता चला गया, नीचे चलता चला गया और पहुँच गया फिर एक सौ बासठ का इसने लो भी लगा दिया। अब आप देखेंगे एक घोषणा होती है कि भाई कंपनी देगी बोनस शेयर, तो उसके बाद आपको शेयर फिर से 10% ये भागता हुआ दिखाई दिया। लेकिन देखिए अगर आप अभी भी सोचते हैं कि इसमें अभी एंट्री लेवल आ गया है तो मेरे ख्याल से तो अभी नहीं, जब तक ये यहाँ 250 से ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है तब तक शेयर में कोई भी नई एंट्री नहीं ली जा सकती। अभी इसे हम चार्ट पे भी देखेंगे, लेकिन उससे पहले कंपनी के फंडामेंटल्स देख लेते हैं। देखिए कुछ प्रोज और कॉन्स देखें तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि एक गुड क्वार्टर कंपनी देगी प्रोज में। और कौन अगर देखें तो भरी पड़ी है कंपनी, कौन से 43 गुना तो बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड कर रही है। फिर डिविडेंड नहीं देती है, चलो ये कोई कौन नहीं होता है, इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ देखें पिछले तीन साल में लो रिटर्न है, लो रिटर्न साढ़े पाँच परसेंट के, सिर्फ साढ़े पाँच परसेंट, बहुत ज़्यादा नहीं होता। इससे बढ़िया तो बैंक दे देगा यार, पाँच छः परसेंट तो बैंक भी देता है। साथ ही साथ देखेंगे लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है कंपनी में। देखिए यहाँ कंपनी के जो है सेल्स हमें बढ़ती हुई दिखाई देती है, लेकिन इसके साथ ही साथ एक्सपेंसेस देखिए 600 करोड़, 1100 करोड़ की सेल्स की तो 1000 करोड़, यार इतने तगड़े एक्सपेंसेस हो रहे हैं कंपनी के। 4400 करोड़ में सेल्स हुई तो 4200 करोड़ के एक्सपेंसेस हो गए। एक्सपेंसेस बहुत हैं जिस कारण प्रॉफिट भी कंपनी बहुत कम कर पा रही है। कभी बासठ करोड़ के प्रॉफिट हुआ करते थे, अब सिर्फ सैंतालीस करोड़ रह गए हैं, तो ये भी एक नेगेटिव है। वैसे कंपनी खैर ठीक ठाक है, लॉन्ग टर्म के लिए इसमें पैसा बन जाएगा, लेकिन अभी एंट्री का लेवल मुझे नहीं लगता कि इसमें अभी एंट्री ली जा सकती है। या तो वेट करें और नीचे आने का, और या फिर कम से कम ढाई सौ से ऊपर जब ये बंद हो तब इसको लिया जा सकता है। पी क्योंकि बहुत तकड़ा है, प्रमोटर्स होल्डिंग बावन परसेंट की, छः परसेंट एफ आई, साढ़े छः परसेंट, तीन परसेंट डी I I और अड़तीस परसेंट पब्लिक है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न तो अच्छा है। अब देख लेते हैं टेक्निकल चार्ट इसका। तो देखिए अगर हम टेक्निकल चार्ट अगर देखते हैं तो ये एक कैंडल बनी, ठीक है। इसके बाद एक फिर एक कैंडल बनी ये ऊपर की ओर, जो इशारा करती है खैर तेज़ी आएगी, लेकिन ये वाली कैंडल देखेंगे आप तो ये कमज़ोर हो गई है। अगर आज और ऊपर को जाता है तो हो सकता है कि ये ऊपर जाए, फिर अगर ऊपर जाके ढाई सौ पे अगर बंद होता है तभी इसमें हम नई एंट्री लेंगे, उससे पहले कोई भी नई एंट्री नहीं लेंगे। और नीचे अगर देखेंगे तो ये वाले जो लेवल हैं, ये वाले 160 के आसपास अगर आता है, ये देखेंगे आप इसका लो था एक सौ बासठ रुपये पचास पैसे और हाई था यहाँ पर एक पचहत्तर। तो अगर एक सौ बासठ के आसपास मिलता है आपको तो इसमें एक नई एंट्री ली जा सकती है, लेकिन अभी कोई भी फ्रेश एंट्री ना बनाएं, मेरी सलाह यही होगी। साथ ही साथ जो इसमें इन्वेस्टेड हैं वो कंपनी में अभी बने रहें, अभी लॉस में कोई ना बेचे इसको, क्योंकि प्रॉफिट तो कंपनी देगी लेकिन थोड़े समय के बाद। अब देख लेते हैं अपना नेक्स्ट स्टॉक। कंपनी का नाम है एज माई ट्रिप, चार सौ रुपये का इसका शेयर प्राइस है। और साथ ही साथ कंपनी देखिए ट्रैवलिंग में कामकाज करते हुए हमें दिखाई देती है। एज माई ट्रिप के नाम से ये इसके फ्लैगशिप है इसकी। और यहाँ आप देखेंगे तो सिर्फ 8,700 करोड़ की कंपनी है, 403 का करंट प्राइस और हाई गया चार सौ छिहत्तर रुपये, दो सौ अड़तीस इसका लो है, बावन वीक का, चौदह की बुक वैल्यू है, डिविडेंड भी थोड़ा बहुत दे देती है। आर ओ ई तिरपन का, आर ओ सी पैंसठ का और पी है अड़सठ का। तो पी थोड़ा सा महंगा है, जैसे ही साठ के आसपास आता है इसको एक बाइंग कंपनी में बनती है। और ये देखिएगा आप कि ये शेयर आपको इन फ्यूचर जो हमारा आईआरसीटीसी है उसकी तरह ही भागता हुआ दिखाई देगा। बहुत अच्छे रिटर्न कंपनी ये देने वाली है। इसमें अगर हम देखें इसके कुछ प्रोज तो शानदार हैं। कंपनी ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री है, एक गुड क्वार्टर कंपनी देगी। चालीस परसेंट का सी ए जी आर पाँच सालों में बना हुआ है। इक्विटी रिटर्न अड़तालीस परसेंट देती है पिछले तीन सालों से। और साथ ही साथ ये देखिएगा डिविडेंड भी कंपनी देती है और डेबिटर डेज भी इसने अपने कम किए हैं, इम्प्रूव किए हैं। साथ ही साथ बस एक इसने कोंज है कि बुक वैल्यू से अट्ठाईस गुना प्रॉफिट कर रहा है, तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है क्योंकि कंपनी प्रॉफिट अच्छे कर रही है तो बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड करेगी ही। अपने सेगमेंट का बादशाह है, देखिए चार सौ दो करोड़ की कंपनी, पैंसठ का इसका आर ओ सी ही है, बहुत शानदार है। अगर पूरे में आप देखें इसमें तो सबसे ज़्यादा पैंसठ परसेंट का, बाकी सब नेगेटिव ही हैं ज़्यादातर और कोई है भी पॉजिटिव तो बहुत कम के साथ, लेकिन ये कंपनी बहुत शानदार है, मार्केट लीडर है। मुझे अपना पर्सनल व्यू अगर इस पर बताऊं तो बहुत ही शानदार कंपनी लगती है। देखिए चार करोड़ से एक सौ चार करोड़ की सेल्स इसने पहुंच गई है सिर्फ और सिर्फ दो साल में। साथ ही साथ अगर प्रॉफिट देखें तो तीन करोड़ के प्रॉफिट इकतीस करोड़ के हो गए यार, दस गुना दो सालों में। बहुत शानदार दिखाई देती है। ईयर ऑन ईयर बेस देखें तो भी तीन सौ तैंतीस करोड़ के इसने सेल्स की है और प्रॉफिट किया है, नीचे आएंगे तो एक सौ उनतीस करोड़ का, बहुत ही शानदार एक प्रॉफिट। जहां कभी दो करोड़ का प्रॉफिट हुआ करता था, एक सौ उनतीस करोड़ प्रॉफिट हो गया है। तो ये कंपनी तो एक बहुत अच्छी दिखाई देती है। सब कुछ इसका जो है पॉजिटिव है। सेल्स ग्रोथ देखें, प्रॉफिट ग्रोथ देखें, स्टॉक का सी ए जी आर देखें, तो कुछ भी देख लो आप, सब कुछ पॉजिटिव। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं, पिछहत्तर परसेंट प्रोमोटर्स, ढाई परसेंट एफ I I, ढाई परसेंट डी I I और पब्लिक के पास सिर्फ बीस परसेंट। इस कंपनी को देखिए जो है लंबे समय के लिए होल्ड कर सकते हैं, कम से कम दस साल के लिए अगर करें तो कम से कम भी नहीं तो चालीस से पचास गुना का रिटर्न ये शेयर दे सकता है। बहुत पोटेंशियल है इस शेयर के अंदर।
अभी हल्की सी गिरी थी कंपनी, फिर उठ चुकी है और अभी देखिए फिर से थोड़ा सा नीचे जा सकती है। ये वाली जो कैंडल है बेरिश कैंडल है ये, तो अगर ये कल को भी मतलब सोमवार को आज के दिन अगर नीचे बनी तो थोड़ी सी गिरावट और कंपनी की हो सकती है कंपनी में। और जो लेवल आएगा ये आएगा नीचे की ओर तीन सौ सत्तर रुपये तक गिर सकती है और इससे भी नीचे अगर गिरी तो तीन सौ साठ तक, मतलब तीन सौ साठ और तीन सौ सत्तर के बीच नई एंट्री इसमें ली जा सकती है। बात करें अगर शॉर्ट टर्म के जो हमारे टारगेट रहेंगे वो सबसे पहले तो रहेगा चार सौ तीस का और फिर इससे ऊपर जाते हुए दिखाई दे सकता है चार सौ तीस से चार सौ चालीस तक, और फिर कंपनी बहुत शानदार एक रिटर्न दे सकती है इन फ्यूचर। अगर लॉन्ग टर्म रखते हैं तब तो बहुत ही बढ़िया बात है और लॉन्ग टर्म का ही ये शेयर है, इसमें ट्रेडिंग करने की ना सोचें। ठीक है दोस्तों, ये मेरा ओपिनियन था। आप इन्वेस्ट करने से पहले अपनी रिसर्च ज़रूर कर लें। देखिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।